नमस्कार दोस्तों, आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 112 डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को इस वीडियो का पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप सभी Telegram channel को जरूर ज्वाइन करें। Telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है। GK with RJ के नाम से Telegram channel बनाया गया है। पूछा गया है आज के हमारे पहले सवाल में कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग मतलब नेशनल हाईवे ऑफ एमपी सबसे छोटा कौन सा है, तो इसका नाम है 135 बीबी। नेशनल हाईवे 135 बीबी जो है ये हमारा सबसे छोटा नेशनल हाईवे हो जाएगा। सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा है, तो नेशनल हाईवे 46, ठीक है। सेकंड लॉन्गेस्ट आप लोग बताइएगा, ठीक है, सेकंड लॉन्गेस्ट कौन सा है। जो सबसे लॉन्गेस्ट है इसकी जो लंबाई है ये है 634 किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद 2018-19 में MP the shortest national highway जो है वो 135 बीबी होगा। इसकी जो लेंथ है ये 7.5 किलोमीटर के आसपास देखने को मिल जाएगी। अगला सवाल हम सॉल्व करते हैं। मध्य प्रदेश में तेंदू पत्ता का जो राष्ट्रीयकरण है ये कब किया गया था, तो ये किया गया है 1964 में, ठीक है। तो 1964 में जो है हमारे यहाँ पे वनों का, वनों का बोल रहा हूँ, मतलब जो तेंदू पत्ता है उसका राष्ट्रीयकरण किया गया है। अच्छा बताइए आप लोग कि जो फॉरेस्ट है इसको कब नेशनलाइज किया गया था मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी मध्य प्रदेश सरकार की एक व्यापारिक एकाधिकार वाली उपज है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स साल के वृक्ष, ठीक है। तो साल के वृक्ष जो है, जो टीक फॉरेस्ट है, टीक बोले तो क्या होता है सागौन, सागौन जो है सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होता है। उसके साथ साथ जो है सेकंड रैंक पे आता है साल, क्या आता है साल। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है मध्य प्रदेश का पहला एक्सप्रेस हाईवे किस राज्य राजमार्ग पर है, ठीक है। तो एक्सप्रेस हाईवे जो है ये आपको देखने को मिलेगा इंदौर भोपाल रोड पे, ठीक है। जैसा आप लोगों ने कभी ट्रैवल किया होगा तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। फिर जो है सूची वन को सूची दो से हमको मिलाना है, तो इसका जो सही आंसर है ये हमको बताना है। तो क्या हो जाएगा, आ, ये देख लेते हैं, तो इंग्लिश में ही देख लेते हैं इसे, ठीक है। तो अमरकंटक थर्मल पावर स्टेशन ये अनूपपुर में स्थित है, तो पहला वाला तो मैच्ड है। दूसरा वाला सतपुड़ा थर्मल पावर स्टेशन ये पाथरखेड़ा बैतूल में है, ये दूसरा वाला भी मैच किया हुआ है। विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन ये कहाँ है, तो बैढ़न सिंगरौली में है। फिर पेंच थर्मल पावर स्टेशन ये भी एकदम सही है, तो सारे के सारे हमारे आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो ए बी सी डी जो है ना वो वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। मध्य प्रदेश की सीमा गुजरात के किस ज़िले को स्पर्श करती है, तो ये है आपका वडोदरा ज़िला, ठीक है। कौन सा ज़िला है, वडोदरा ज़िला। अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश में औषधि पौधा हर्रा का प्रमुख स्रोत जो है वो किस क्षेत्र में विद्यमान है, तो इसका जो प्रमुख स्रोत है ये कौन से क्षेत्र में विद्यमान है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सतपुड़ा मैकाल रेंज, ठीक है, सतपुड़ा मैकाल रेंज, ठीक है। इसमें क्या है आपको डिटेल में सॉल्यूशन भी दे रखे हुए हैं, आप लोग चाहे तो इसे पढ़ भी सकते हैं। तो मध्य प्रदेश में औषधि पौधा हर्रा का जो प्रमुख क्षेत्र है वो मैकाल श्रेणी है। वानस्पतिक नाम इसको बोला जाता है टर्मिनेलिया चेबुला। उसके बाद जो है इस फल का उपयोग गला कफ संबंधी रोग में लाभदायक होता है। फिर क्या है, स्टेटमेंट दे रखे हुए हैं, इसमें से हमको जो है क्या बताना है, सही बताना है, ठीक है। तो ये सारे के सारे स्टेटमेंट हम देख लेते हैं, इंग्लिश में हम इसे पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ है पहला वाला, तो establishment of state forest development corporation 1975, क्या ये स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल सही है। Establishment of Indian Institute of Forest Management, ये भोपाल में है और 1982 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था, ये स्टेटमेंट भी सही है। उसके बाद दिया है स्टेट माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है एंड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ये उन्नीस सौ पचासी में नहीं उन्नीस सौ चौरासी में इस्टेब्लिश किया गया था, तो ये स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। तो मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकास सहकारी संस्था की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी, ठीक है। अगला क्या दिया है, मध्य प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है बताना है। तो असत्य कथन जो है इसका चयन करना है। तो देखो, तो मध्य प्रदेश एक लैंडलॉक्ड स्टेट है, स्टेटमेंट सही है। कर्क रेखा राज्य के मध्य से होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश की सीमा पाँच राज्यों से मिलती है और राज्य का देश में क्षेत्रफल 19.6 नहीं है, 9.38% है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। अगला है कि मध्य प्रदेश के कितने ज़िले जो है वो राजस्थान की सीमा को स्पर्श करते हैं, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, दस, ठीक है। देखो जो यूपी है, यूपी को लगते हैं कितने ज़िले, तेरह ज़िले। राजस्थान को कितने ज़िले लगते हैं, दस ज़िले, है ना। और उसके साथ साथ जो है अब क्या बचा आपका महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र को कितने ज़िले लगते हैं, तो फ्रेंड्स महाराष्ट्र जो है इसको टोटल आठ ज़िले लगते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है आपका छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ को कितने लगते हैं, सात लगते हैं। उसके बाद गुजरात को कितने लगते हैं, तो दो लगते हैं, है ना। इस तरह से आपको याद रखना है। अगला सवाल है, यहाँ पे फिर से सही जोड़ी मिलाने बोला है, क्या दिया हुआ है, तो स्टेट ट्री जो है इसका नाम क्या है, तो स्टेट ट्री जो है, अच्छा यहाँ पे इनके नेमिंग जो है थोड़ी सी अलग टाइप की ना, तो स्टेट ट्री ये क्या क्या नाम है, चलो इसे देख लेते हैं, इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर जो है आपका हो जाएगा बी, ठीक है। वन टू थ्री फोर, मतलब ये सारे के सारे एक दूसरे से मैच्ड है। तो स्टेट ट्री जो है ये बनियान है और इसे क्या बोला जाता है, फीकस बेंखालेनासिस, ठीक है। स्टेट फ्लावर जो है ये तो वाइट लिली है, बट इसका जो नाम है इसको बोलते हैं लिलियम कैंडिडम। फिर दिया है स्टेट फ्रूट मैंगो है, इसको बोलते हैं मैंगीफेरा इंडिका। स्टेट क्रॉप जो है इसका नाम है सोयाबीन और इसे क्या बोलते हैं, ग्लाइसिन मैक्स। अगला सवाल है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु कटनी के करौंदी में स्थित है, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो फ्रेंड्स ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल गलत हो जाएगा। अगला है कि अविभाजित, अगर एक गलत है तो ये और ये ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएंगे। अविभाजित मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु सागर है, ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो हमारा आंसर सिर्फ और सिर्फ क्या हो जाएगा, थ्री, ठीक है। इसे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सी, केवल थ्री हमारा राइट आंसर होगा। तो देखो यहाँ पे दिया भी हुआ है मध्य प्रदेश का जो केंद्र बिंदु है इसका क्या नाम है, तो इसको सागर बोलते हैं, ठीक है। तो सागर जो है ये केंद्र बिंदु है मध्य प्रदेश का। अविभाजित मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु जो है वो कटनी करौंदी गांव है। फिर अखंड भारत का केंद्र बिंदु क्या नाम है, इसका बैतूल, ठीक है। पृथ्वी का केंद्र बिंदु है उज्जैन, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चारों के चारों, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु है अभी प्रेजेंट में सागर, अविभाजित मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु था कटनी, और अखंड भारत का जो केंद्र बिंदु है उसका नाम था बैतूल। पृथ्वी का केंद्र बिंदु क्या है? उज्जैन। अगला है कि मध्य प्रदेश में ब्रिटिश शासन का सर्वप्रथम आधिपत्य जो है वो कब से स्थापित हुआ था? तो 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन से आधिपत्य स्थापित हुआ था। फिर क्या दिया है, मध्य प्रदेश भूवैज्ञानिक दृष्टि से किसका भाग है? तो ये गोंडवाना लैंड का पार्ट है। अगला सवाल क्या बोला है कि मध्य प्रदेश में गोंडवाना युग की चट्टानें निम्न में से किस क्षेत्र में देखने को मिल जाती है? तो गोंडवाना युग की चट्टानें जो है ये आपको मिलेगी कहाँ पर? तो फ्रेंड्स मालवा है क्या, मध्य भारत का क्षेत्र है क्या? तो इसका जो सही आंसर है ये हो जाएगा क्या, सतपुड़ा क्षेत्र होगा क्या इसका आंसर? तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए। ठीक है, तो मध्य प्रदेश की भू संरचना आद्य महाकल्प शैल समूह के आसपास हुई है, तो सतपुड़ा तथा बघेलखंड के क्षेत्रों में ये आपको देखने को मिल जाएगी। फिर क्या दिया है, कौन सा जिला ग्वालियर संभाग में नहीं आता? तो कौन सा नहीं आता? तो ये होता है आपका भिंड। तो भिंड जो है ये कहाँ नहीं आता, ग्वालियर संभाग में आता है क्या? तो नहीं आता। भिंड जो है वो चंबल डिवीज़न में आता है। किस में आता है? चंबल डिवीज़न में। तो जो है ग्वालियर संभाग में ये नहीं आता। अगला सवाल देखते हैं कि प्रदेश में सर्वाधिक दैनिक तापांतर जो है कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये ग्वालियर में देखने को मिलता है। ठीक है, अब ये ग्वालियर में कैसे देखने को मिलता है, ये इस टाइप से मध्य प्रदेश का मैप है। ठीक है, देखो कैसे होता है दैनिक तापांतर का रेल काल। ये जो ग्वालियर है ना यहाँ पे स्थित है। ठीक है, अब ये ग्वालियर में जैसे क्या है, सन जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तापांतर का मतलब होता है कि मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर के बीच का डिफरेंस। ठीक है, तो ये देखो यहाँ पे 43 मैक्सिमम है और मिनिमम जो है 28 है। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है कहाँ पे, तो ये ग्वालियर में देखने को मिलता है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। फिर क्या दिया है, उद्गम स्थल दिया है और नदियों के नाम दिया है और कौन सा सुमेलित नहीं है ये हमको बताना है। तो देखो पेंच नदी जो है कहाँ से निकलती है, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से, तो बिल्कुल सही है। तापी कहाँ से निकलती है, मुल्ताई से। तवा कहाँ से निकलती है, कालीभीत पहाड़ियों से। माही कहाँ से निकलती है, मैकाल श्रेणी से निकलती है क्या, तो नहीं निकलती, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ये मालवा से निकलती है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। फिर दिया है मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला कर्क रेखा के निकट उत्तर में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा अगर मालवा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, कर्क रेखा जो है टोटल चौदह जिले से होकर के गुजरती है मध्य प्रदेश के। मध्य प्रदेश में उत्पादित फसलों को घटते क्रम में लगाना है, तो इसका आंसर हो जाएगा गेहूं, सोयाबीन, चना, चावल, मक्का। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है, मध्य प्रदेश में विंध्य क्रम की चट्टानों के लाल बलुआ पत्थर से किस ऐतिहासिक इमारत का निर्माण हुआ है? तो कौन सी ऐतिहासिक इमारत का निर्माण हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सांची का स्तूप। ठीक है, सांची स्तूप, जिसको 1989 में जो है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। मध्य प्रदेश में ऊपरी विंध्यन क्रम की चट्टानों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो ये टोटल तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। अगला सवाल है कि विंध्य क्रम की चट्टानों के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करना है। ठीक है, तो असत्य कथन बताना है।
तो रीवा उपक्रम की निचली अवस्था को पन्ना शैल तथा ऊपरी अवस्था को झीरी शैल के नाम से जाना जाता है, स्टेटमेंट सही है। कैमूर उपक्रम की चट्टानों में ग्रेफाइट और कोयले के निक्षेप है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो हमको क्या बताना है, गलत बताना है ना, तो गलत हो जाएगा आपका बी। अगला सवाल है, क्या बोला है इसमें कि मध्य प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण नदी द्वीप कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओमकारेश्वर। फिर दिया नर्मदा घाटी प्राधिकरण की स्थापना हुई थी, तो ये नर्मदा घाटी प्राधिकरण की स्थापना कब हुई है? तो ये हुई है फ्रेंड्स 1985 में, ठीक है। उद्घाटन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। और जो नर्मदा घाटी या नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी 1985 में इस्टेब्लिश की गई है। मध्य प्रदेश का दूसरा उद्यानिकी महाविद्यालय जो है कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये छिंदवाड़ा में। कहाँ पर स्थापित किया गया है? छिंदवाड़ा में। अगला सवाल है, मध्य प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए बोला है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट दिए हुए इसे हम देख लेते हैं। क्या दिया है? मध्य प्रदेश जो है सर्वाधिक जलप्रपातों, नदी घाटियों और मैदानों का विकास यहीं पे हुआ है, बिल्कुल सही है। फिर क्या दिया है कि इसमें जो है मध्य प्रदेश में मध्य उच्च प्रदेश में विंध्याचल पर्वत श्रृंखला का विस्तार पाया जाता है, ये भी सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, बोथ आर राइट. अगला सवाल है कि इसमें क्या दिया है? सिगार चोटी, मतलब ये सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है, इसे हम देख लेते हैं। तो जो सिगार चोटी है इसकी जो ऊंचाई है ना ये है आठ सौ इक्यासी मीटर। जाना पाव जो है ये आठ सौ चौवन मीटर है। जो अब देखो इस हिसाब से आंसर क्या निकलेगा, पहले का तो तीसरा निकलेगा, ठीक है, और दूसरे का दूसरा निकलेगा, तो क्या आंसर बी हो जाएगा? तो देख लेते हैं इसे, तो आंसर जो है हमारा बी ही हो जाएगा, ठीक है। देखो जो है सिगार पीक आठ सौ इक्यासी मीटर, जानापाव आठ सौ चौवन, धजारी आठ सौ दस और गोमनपुर जो है वो पाँच सौ दस मीटर। अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम नहर का निर्माण किस जिले में किया गया था? तो ये बालाघाट जिले में किया गया था, ठीक है। कब किया गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ तेईस में किया गया था, ठीक है। इसका नाम क्या है? वैनगंगा केनाल। अगला है मध्य प्रदेश इस फसल से विदेशी मुद्रा में एक महत्वपूर्ण राशि कमाता है, तो ये कौन सी फसल है? तो ये है सोयाबीन। सोयाबीन जो है इसको हम एक्सपोर्ट करते हैं। अगला है क्या दिया है फ्रेंड्स, बोला है कि मालवा के पठार में जलवायु के संदर्भ में सत्य कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, मतलब सत्य कथनों पर विचार करना है। तो देखते हैं इसको। मालवा के पठार के अंतर्गत जो है अरब सागर की मुंबई शाखा से अधिक वर्षा होती है, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट जो है सही देखने को मिल जाएगा। मालवा के पठार के पूर्वी भाग में बंगाल की खाड़ी द्वारा कम तथा पश्चिमी भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है, ये स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर हमारा हो जाएगा ओनली ए, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है कि मध्य प्रदेश के किस जिले को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में सम्मिलित किया गया है? तो ये किसको सम्मिलित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स ये हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा आपका? सी। मतलब क्या क्या हो जाएगा इसमें आपको वन टू थ्री देखने को मिल जाएंगे। ऊपर के जो ऑप्शंस दिख रहे हैं सतना, राजगढ़, सीहोर, तो ये हो जाएगा सी आंसर इसका, ठीक है।
अगला सवाल है कि मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले के रजवाड़ा स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फ्रेंड्स रजवाड़ा रजवाड़ा कहाँ पर स्थित है? तो ये इंदौर में स्थित है। इंदौर के बारे में पूछा है तो इसे हम देख लेते हैं। क्या बोला है कि इसका निर्माण खांडेराव होलकर ने करवाया था। तो फ्रेंड्स इसका निर्माण खांडेराव होलकर के द्वारा नहीं कराया गया था, इसका निर्माण कराया गया है मल्हार राव होलकर के द्वारा। तो पहला स्टेटमेंट गलत, तो हो जाएगा हमारा आंसर सिर्फ और सिर्फ बी। ठीक है, अब हमें कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये हो जाएगा आपका सी आंसर, सॉरी क्या हो जाएगा आंसर बी, दो और तीन ओनली। फिर क्या दिया है, मध्य प्रदेश का वन्य जीवन जागरूकता केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये राला मंडल इंदौर में स्थित है। ठीक है, ये मध्य प्रदेश की जो है सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में से एक है। फिर क्या दिया है, वोल्फ्राम जो है वो अयस्क है, ये कहाँ से पाया जाता है? तो ये होशंगाबाद से पाया जाता है। वोल्फ्राम जो है ना ये टंगस्टन का अयस्क होता है और टंगस्टन पाया जाता है होशंगाबाद में। ठीक है, अगला है कि कोल बेड मीथेन जो है कहाँ पर पाई जाती है? तो ये शहडोल में पाई जाती है। अगला सवाल है कि चेरनोजम मृदा को किस नाम से जाना जाता है? तो चेरनोजम मृदा जो है इसको काली मिट्टी या ब्लैक सॉइल के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्या दिया है, सूची मिलाने बोला है हमसे फिर से। तो देखो कपास जो है वो कौन सी मिट्टी में होता है? तो काली मिट्टी में होता है। गन्ना कौन सी मिट्टी में हो जाएगा? तो जलोढ़ मिट्टी में होगा क्या? तो हो सकता है जलोढ़ मिट्टी में। तो जो है हमारा आंसर क्या निकल जाएगा इस हिसाब से, ए निकल जाएगा। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर ए, मतलब कपास जो है काली मिट्टी, गन्ना जो है वो लाल पीली मिट्टी के हिसाब से होगा क्या? हाँ, यहाँ पे लाल पीली मिट्टी दिया हुआ है। चाय जो है कहाँ होगा? तो चाय जो है ना थोड़ी सी हिली एरियाज़ में, हिली एरियाज़ में लेटराइट मिट्टी होती है, तो चाय की फसल यहीं होगी। फिर सरसों जो है ये कहाँ होगी? तो जलोढ़ मिट्टी में होगी। तो आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, अब कई जगहों पे फसलें जो है ना थोड़ी बहुत वेरी करती है। फिर दिया है कि खपड़ी पानी पहाड़ किस अयस्क के खनस खनिज के लिए फेमस है? तो ये बॉक्साइट के लिए फेमस है। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या बोला है कि राज्य का पहला बायोगैस प्लांट जो है कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये भोपाल में स्थापित किया जाएगा। कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? भोपाल में, भेल के द्वारा। ठीक है, मध्य प्रदेश की राजधानी के नाम से जो है भोपाल को जाना जाता है और ये झीलों का शहर कहलाता है। ठीक है, मध्य प्रदेश में बीहड़ की समस्याओं के निदान के लिए केंद्र सरकार के द्वारा सर्वप्रथम किस वर्ष कार्य योजना बनाई गई थी? तो 1971 में ये योजना तैयार की गई थी। अगला क्या दिया है, मध्य प्रदेश के कुल कितने भूभाग पर अम्लीय मृदा का विस्तार पाया जाता है? अम्लीय मृदा बोले तो एसिडिक सॉइल का जो विस्तार है वो पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो मध्य प्रदेश में जो है ना आपको फाइव पॉइंट नाइन प्रतिशत या फाइव पॉइंट नाइन मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल पर जो है अम्लीय प्रकृति की मृदा देखने को मिल जाती है। अगला है मध्य प्रदेश में तवा एवं नर्मदा का संगम जो है वो किस स्थान पर होता है? तवा और नर्मदा का संगम कहाँ पे होता है? बांद्रा भान में होता है। कहाँ पे होता है? बांद्रा भान। तो Tawa river is situated on the border of Itarsi Narsinghpur which joins the Narmada at बांद्रा बांध। देखो इसके बारे में हम जान लेते हैं सबसे पहले तो नर्मदा की बात आई और तवा की बात आई है। जो नर्मदा नदी है ना, ये निकलती है कहाँ से? अमरकंटक से। जो तवा नदी है ये सहायक नदी है किसकी? तो ये नर्मदा की सहायक नदी। नर्मदा की टोटल लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर, एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर ये एमपी में फ्लो होती है। ठीक है, इस पर सरदार सरोवर डैम भी बनाया जा रहा है। अगला सवाल क्या दिया है, बीसवीं पशुधन गणना है ना 2019 के अनुसार मध्य प्रदेश में कुल पशुधन जो है वो कितना है? तो ये 40.6 मिलियन देखने को मिल जाएगा। अगला है कि कौन सुमेलित नहीं है बोला है, तो मंदसौर शिवना नदी के किनारे है, बिल्कुल सही है। अगला क्या दिया है कि विदिशा जो है वो पार्वती नदी के किनारे है क्या? तो यही स्टेटमेंट गलत हो जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये बेतवा नदी के किनारे, पचमढ़ी तवा, बुरहानपुर ताप्ती। अगला सवाल क्या दिया है कि श्योपुर में स्थित कूनो पालनपुर अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब दिया गया था? तो 2018 में दिया गया था। और यहाँ पे जो है पहली जो चीता की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई जा रही है, ठीक है, जो कि इंडिया की पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होने वाली है, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें एक और बात याद रखना है कि जो एशियाटिक लायंस है उसको ट्रांसफ़र करके इसी जगह पे लाया जा रहा है। <clears throat> फिर क्या दिया है, पुखराज अभियान, तो जो है 2019 में इसकी शुरुआत की गई है। तो वर्ष 2019 में नर्मदा व उसकी सहायक नदियों में अवैध रेत खनन और परिवहन को रोकने के लिए पुखराज अभियान जो है वो चलाया गया है। अगला सवाल देखते हैं कि जंगल रहे ताकि नर्मदा रहे, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो पंकज श्रीवास्तव के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, तो जंगल रहे ताकि नर्मदा रहे इस पुस्तक के रचयिता है पंकज श्रीवास्तव। नर्मदा समग्र पुस्तक जो है इसको अनिल माधव दवे ने लिखी है। ठीक है, देखो अमृतलाल बेगड़ जो है इसको नर्मदा पुरुष बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नर्मदा पुरुष। अगला क्या दिया है कि कौन सुमेलित है, तो कौन सुमेलित है ये हमको बताना है, तो देख लेते हैं। कुएँ तथा नलकूप जो है इससे सिंचाई कहाँ होती है? मध्य प्रदेश के पश्चिमी और मध्य क्षेत्र में, बिल्कुल सही है। ठीक है, नहरों से सिंचाई कहाँ होती है? मध्य प्रदेश का उत्तरी भाग, ये भी सही है। तालाब जो है यहाँ पे मध्य प्रदेश का दक्षिणी भाग, सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। ठीक है, अगला सवाल क्या दिया है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान ग्वालियर के महाराजा का शाही आरक्षित शिकार क्षेत्र था? तो कौन सा था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? माधव राष्ट्रीय उद्यान। क्या हो जाएगा? माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो ये है आपका सी आंसर है ना, 1958 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। जॉर्ज कैसल पैलेस भी आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा, है ना। और ये कहाँ पर स्थित है? माधव शिवपुरी में। मध्य प्रदेश की नदियों के संदर्भ में जो है हमको सही कथन बताना है, सत्य बताना है ना, देख लेते हैं। वैनगंगा महानदी के संगम को प्राणहिता कहते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है। नर्मदा की कुल लंबाई अगर ये गलत है तो ये भी और ये भी गलत हो जाएगा। नर्मदा की 1312 किलोमीटर लंबाई है। 2017 में नर्मदा नदी को जीवित नदी का दर्जा दिया गया था, ये भी सही है, तो आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है कि सोन नदी के बारे में बोला है। सोन नदी का उद्गम जो है कहाँ से होता है? अमरकंटक से होता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, उसके बाद इसकी लंबाई 780 किलोमीटर, ये भी सही है। बिहार के पास दानापुर नामक स्थान पर गंगा में मिल जाती है। सारे के सारे स्टेटमेंट हमारे सही हो जाएंगे। अगला सवाल देखते हैं।
क्या बोला है कि मध्य प्रदेश की किस नदी को खुशी का दाता कहा जाता है? तो यह है नर्मदा नदी, ठीक है, तो इसी को खुशी का दाता कहा जाता है। अगला क्या दिया है हमारा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए बोला है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का दुग्ध उत्पादन में तीसरा स्थान है, तो क्या हम तीसरे नंबर पे है क्या? तो बिल्कुल फ्रेंड, हम तीसरे नंबर पर है। पहला तो सही है। राज्य में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन मुरैना में होता है, ये भी सही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सी। देखो पहले नंबर की जो रैंक है यूपी की है, दूसरी राजस्थान की, तीसरी एमपी की। अगला है मध्य प्रदेश के किस जिले में सीसे का भंडार देखने को मिल जाता है? लेड कहाँ पे होता है? तो दतिया में होता है, ठीक है। तो दतिया में लेड का प्रोडक्शन होता है। बैतूल में कोल और ग्रेफाइट और एमराल्ड जो है जो है डायमंड, ये कहाँ पे होता है? पन्ना में होता है। Indore India's cleanest city for four consecutive times. अगला है कि शहद के उत्पादन के लिए फेमस कौन सा जिला है? तो ये मुरैना है, ठीक है। तो मुरैना नंबर वन पे है शहद के प्रोडक्शन में। फिर दिया है पारसडोह बांध जो है वो कौन सी नदी पे बनाया गया है? तो ताप्ती नदी पे पारसडोह बांध को बनाया गया है। कौन सी नदी पे? ताप्ती नदी पे। अगला क्या दिया है? सुमेलित करने बोला है। तो देखो सिंध नदी जो है, अच्छा यहाँ पे क्या बनता है ये बताना है ना। तो देखो बैनगंगा नदी गांगुलपारा हो जाएगा, ठीक है। और चंबल नदी पे क्या बन जाएगा? तो यहाँ पे दिया हुआ है क्या, झाड़ी दहा बन जाएगा। तो आंसर जो देख लेते हैं हम, मैच कर लेते हैं इसको, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा सी, ठीक है। तो ये देखो आंसर मैच करने के बाद जो है आपका आंसर निकल जाएगा सी। अगला सवाल है कि कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश में बॉक्साइट, तांबा और डोलोमाइट के लिए प्रसिद्ध है? तो ये बालाघाट वाला एरिया फेमस है इसके लिए, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारतीय मानक समय देशांतर के निकटतम है? तो ये सिंगरौली जो है ना निकटतम देखने को मिल जाएगा इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन के। अगला है सुमेलित कीजिए बोला है फिर से, ठीक है। तो ये जो है इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। वन विहार नेशनल पार्क, अच्छा ये मैच करने के लिए दिया है क्या, बहुत छोटा है वन विहार नेशनल पार्क, तो इसका तो हो जाएगा ये आ, है ना, मतलब वन विहार नेशनल पार्क कितने स्क्वायर किलोमीटर का, सॉरी 4.45 स्क्वायर किलोमीटर का। संजय गांधी, तो ये जो है ना इसमें आप लोग सिर्फ और सिर्फ आंसर देख लीजिए, इसका आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है इस टाइप का नहीं पूछा जाएगा। अगला क्या दिया है, गौ अभ्यारण्य के बारे में दिया है। तो देखो गौ अभ्यारण्य जो है ये अगरमालवा में स्थित गौ अभ्यारण्य देश का दूसरा तथा मध्य प्रदेश का प्रथम गौ अभ्यारण्य है क्या? तो फ्रेंड ये स्टेटमेंट जो है हमारा गलत हो जाएगा, है ना। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये मध्य प्रदेश में ही बनाया गया है, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल इतना है, ये भी सही है, तो पहला गलत हो जाएगा, ये भी और ये भी, तो आंसर हो जाएगा टू एंड थ्री, ठीक है। कैसे हो जाएगा? क्योंकि मध्य प्रदेश में ही जो है ना एकमात्र आपको ये गौ अभ्यारण्य देखने को मिलता है। फिर मध्य प्रदेश में केन अभ्यारण्य की स्थापना की गई थी, तो उन्नीस सौ इक्यासी में की गई है। अगला सवाल दिया है, निम्नलिखित में से कौन सी रेखा मध्य प्रदेश की जल विभाजक रेखा कहलाती है? तो ये 75 सेंटीमीटर वर्षा रेखा जो है ये जल विभाजक कहलाती है। अगला क्या दिया है, मध्य प्रदेश का प्रथम जिला जो बायोमास से ऊर्जा उत्पादन करता है, इसका नाम है बैतूल। अगला है मध्य प्रदेश में पवन ऊर्जा परि परियोजना नीति जो है कब प्रकाशित हुई थी? तो वर्ष 2012 में इसका प्रकाशन किया गया था।
मध्य प्रदेश में किस राष्ट्रीय उद्यान में मेलघाट कॉरिडोर जो है वो गुजरता है? तो कौन से राष्ट्रीय उद्यान से गुजरता है? तो ये हो जाएगा कौन सा? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। क्या हो जाएगा? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। तो देखो आप लोगों को दिख ही रहा होगा आंसर। अगला सवाल दिया है, मध्य प्रदेश के अंतर्गत कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए बोला है, ठीक है, और सही बताना है हमको इसमें से आंसर। तो यह यहाँ पर जो है स्थित बामनी दरार को सूर्यास्त पॉइंट के नाम से जाना जाता है, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। फिर दिया है यहाँ पर दक्षिण भारतीय आर्द्र मिश्रित सागौन वन पाए जाते हैं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। फिर दिया है मुख्यमंत्री जल जन कल्याण योजना का संबंध मुख्यतः किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है ना, ये क्या हो जाएगा आपका डी, है ना, providing electricity at cheap rate. अगला है कि तालचेर उपक्रम की चट्टानों का विस्तार मध्य प्रदेश में किन जिलों में नहीं है बोला है, तो किसमें नहीं है? तो ये सीहोर में नहीं देखने को मिलेगा, सिंगरौली, शहडोल, सीधी यहाँ पे यहाँ पे ये मिल जाएगा, ठीक है। और इजीली इस टाइप के क्वेश्चंस तो इजीली आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। फिर दिया है मेगरा खेड़ा सिंचाई परियोजना कौन से ज़िले में स्थित है? तो ये स्थित है फ्रेंड्स सीहोर में। कहाँ पर? सीहोर में। अगला सवाल क्या दिया है, इसमें बोला है कि आवलिया सिंचाई परियोजना का निर्माण प्रस्तावित है, तो ये खंडवा ज़िले में, ठीक है। आवलिया कहाँ पे? खंडवा ज़िले में। अगला सवाल है कि सिंचाई परियोजना के संबंध में सही बताना है, ठीक है। तो biggest river project of Madhya Pradesh is Narmada Ghati project, तो क्या स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल सही है। बावनथड़ी प्रोजेक्ट एमपी का नहीं है, ये महाराष्ट्र का भी है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो दूसरा अगर गलत है तो बी और डी तो आंसर होंगे ही नहीं। फिर दिया है दूटी बांध is situated on the Wainganga river, तो ये स्टेटमेंट सही है, तो आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में जैविक खेती पर राज्य नीति जो है वो कब जारी की गई थी? तो वर्ष 2011 में जो है ये पॉलिसी जारी की गई थी, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए पॉलिसी 2011 में जारी की गई है। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है, कौन सुमेलित है, मतलब सुमेलित करना है फिर से। तो फ्रेंड देख लेते हैं इसमें क्या हो जाएगा। स्लेट जो है वो मंदसौर में पाया जाता है, जिप्सम रीवा में पाया जाता है, एंटीमनी जबलपुर में पाया जाता है, कोरंडम सतना में नहीं पाया जाता, ये सीधी सिंगरौली में पाया जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी ओनली। फिर मध्य प्रदेश के उस एकमात्र ज़िले का नाम बताइए जहां पर यूरेनियम खनिज मिलता है, तो ये शहडोल में मिलता है। अगला सवाल देख लेते हैं, इसमें क्या बोला है, बांधों के नाम दे रखे हैं ना, तो जो नीमखेड़ा बांध है ये कहाँ पर स्थित है? तो रायसेन में स्थित है। बारना बांध भी रायसेन में ही है, कालिदास बांध भी आपको विदिशा में देखने को मिल जाएगा। तो आंसर हो जाएंगे ऑल ऑफ द अबव. अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों को सही सुमेलित कीजिए, ठीक है। तो चंबल नदी परियोजना जो है ये मध्य प्रदेश राजस्थान की है, बावनथड़ी मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की है, रानी लक्ष्मीबाई जो है रानी लक्ष्मीबाई परियोजना मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की है क्या? तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर है ये हो जाएगा आपका वन एंड टू ओनली। क्या हो जाएगा? वन एंड, एक मिनट क्या है यहाँ पे सारे के सारे ही आंसर दे रहा है। तो चंबल घाटी परियोजना मध्य प्रदेश की पहली परियोजना है जिसका प्रारंभ उन्नीस सौ तिरपन चौवन में हुआ था। क्या बोल रहा है इसमें चंबल, हाँ।
तो सारे के सारे ही ऑप्शन ठीक है बता रहा है। वैसे तो ये रानी लक्ष्मीबाई परियोजना जो है ये सही है, ठीक है। अगला सवाल है कि प्रसिद्ध पर्यटक स्थली पचमढ़ी और अमरकंटक राज्य के किस जलवायु प्रदेश में सम्मिलित है? तो ये विंध्य पर्वतीय क्षेत्र में सम्मिलित है। अगला सवाल दिया है कि निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है बता रहा है, ठीक है। पूछ कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कर्क रेखा बघेलखंड पठार के क्षेत्र के उत्तर से गुजरती है, तो ये गलत है, ये लगभग दो भाग में इसको डिवाइड कर देती है। मध्य प्रदेश का रेणुकूट जो है वो किसको कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश का रेणुकूट कहा जाता है अमरकंटक को। तो ये मध्य प्रदेश का रेणुकूट अमरकंटक को कहा जाता है। अमरकंटक जो है बॉक्साइट उत्पादन के लिए फेमस है। अमरकंटक को बॉक्साइट रेणुकूट उत्तर प्रदेश निर्यात किया जाता है, है ना। अगला है कि विंध्य और सतपुड़ा श्रेणी क्रमशः खालिस्तान से बनी है, तो ये बनी है फ्रेंड्स क्रमशः क्वार्ट्ज, रेत और ग्रेनाइट बेसाल्ट से। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है इसमें कि मध्य प्रदेश में नर्मदा सोन घाटी की औसत ऊंचाई जो है ये कितनी है? तो फ्रेंड्स इनकी जो ऊंचाई है ना मीन सी लेवल से आपको लगभग 300 मीटर ऊपर देखने को मिल जाएगी। राज्य अंगूर केंद्र जो है ये कहाँ पर स्थापित है? तो ये रतलाम में देखने को मिल जाएगा। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा दिया गया था वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में। आंसर हो जाएगा बी। फिर क्या दिया है, मध्य प्रदेश में जड़ी बूटी बैंक जो है कहाँ पर स्थापित है? तो ये पनार पानी में स्थित है, ठीक है। पनार पानी जो है ये पचमढ़ी में है, एकमात्र जो है जड़ी बूटी बैंक देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश का। फिर क्या दिया है, सुमे सुमेलित करने बोला है ना, तो इसको देख लेते हैं हम। तो देखो इसमें जो है मालवा प्लेट्यू, अच्छा ये परसेंटेज बता रहा है, तो मालवा प्लेटू हो जाएगा 28.6 परसेंट, बुंदेलखंड जो है ये 7.79 परसेंट, सतपुड़ा मैकाल जो है वो 11 परसेंट और प्लेट्यू बघेलखंड जो है ये 7 परसेंट। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा फ्रेंड्स सी, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, क्या बोला है, मौसम वैज्ञानिक थानथ्वेट ने मध्य प्रदेश की जलवायु को कितने भागों में बांटा है? तो ये टोटल तीन भागों में बांटा है, ठीक है। मध्य प्रदेश की जलवायु को तीन भागों में थार्नथ्वेट ने बांटा है। फिर क्या दिया है इसमें जो है केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी अनुसंधान केंद्र जबलपुर में है क्या? तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ठीक है। क्यों हो जाएगा अभी मैं बताता हूँ, ठीक है। बाकी क्या अगर हमारा पहला स्टेटमेंट गलत हो ये ये गलत हो जाएगा। उसके बाद मध्य प्रदेश राज्य गेहूं अनुसंधान केंद्र पवारखेड़ा में है, गन्ना बोहानी में है, गेहूं के किस्म सरबती को कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा ए, ठीक है। तो इसका जो है देखो central agriculture engineering research centre Bhopal में है। मध्य प्रदेश में कुल कितने पशु प्रजनन केंद्र है? तो टोटल आठ आपको देखने को मिल जाएंगे सेंटर। अगला सवाल है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जो है ये कब आई थी, ठीक है। तो ये कब आई है?
आंसर हो जाएगा 2005 में। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2005 में लाई गई है। और मध्य प्रदेश में चीफ मिनिस्टर ग्राम सड़क योजना जो है 2011 में लाई गई है। भोज वेटलैंड जो है 2002 में इसको शामिल किया गया था वेटलैंड में, है ना। वेटलैंड जो है वो रामसर साइट में शामिल है। भोपाल का जो वेटलैंड है वो। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा एक 80 डिग्री पूर्वी देशांतर पर या उसके निकटतम स्थित है? तो ये स्थित है जबलपुर। अगला सवाल है कि प्रदेश के शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभ में होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है मावत। क्या कहते हैं? मावत। अगला क्या दिया है कि मध्य प्रदेश की जलवायु को उष्ण कटिबंधीय स्वरूप प्रदान करने के लिए कौन सा कारक मुख्य रूप से उत्तरदायी है? तो ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, क्या है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लगभग जो है ना मध्य प्रदेश को दो भागों में डिवाइड कर देती है। फिर दिया है कैमूर श्रेणियाँ किन दो प्रमुख नदियों के बीच में जल विभाजक का कार्य करती है? तो ये हो जाएगा यमुना तथा सोन। अगला सवाल देखते हैं फ्रेंड्स, बोला है कि लोअर गोंडवाना सेल समूह को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है तालचेर के नाम से। क्या जाना जाता है? तालचर। फिर मध्य प्रदेश में पाई जाने वाली धारवाड़ क्रम की चट्टानों के बारे में बताना है, तो देख लेते हैं। तो चिल्पी क्रम की चट्टानों में बालाघाट और छिंदवाड़ा जिले में मैग्नीज व ताम्र खनिज की प्राप्ति होती है, स्टेटमेंट गलत है। सकोली और सौसर क्रम की चट्टानों से हीरे और बॉक्साइट प्राप्त होते हैं, ये स्टेटमेंट सही है। ठीक है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा बी। अगला सवाल है, क्या बोला है कि कर्क रेखा मध्य प्रदेश के किस पठार को लगभग दो भागों में विभाजित करती है? तो ये है आपका, एक मिनट, रीवा पन्ना का पठार है क्या, मालवा का? हाँ, तो मालवा हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? मालवा का पठार। अगला है, एक तो बघेलखंड को भी दो भागों में डिवाइड करती है। ठीक है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी फसल जो है खरीफ नहीं है? खरीफ नहीं है बताना है। ठीक है, तो देखो मक्का तो है, गेहूं नहीं है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा आपका? गेहूं। गेहूं जो है वो आपकी रबी की फसल देखने को मिल जाती है। तो टोटल हमने हंड्रेड सवाल डिस्कस कर लिए। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।